अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to the online classes of FEI। आज हम जो चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं उसका टाइटल है ADAPTATION_IN_ANIMALS, यानी कि हम देखेंगे एनिमल्स में ADAPTATION का कॉन्सेप्ट क्या है। लेकिन उससे पहले हम जो कॉन्सेप्ट पढ़ने जा रहे हैं it's called habitat. The place where an animal और plant lives and grows is called its habitat. Habitat वो जगह होती है जहाँ पे एक प्लांट या एक एनिमल ग्रो करता है। A habitat is where an animal finds the food, water and shelter it needs to live. Habitat वो जगह होती है जहाँ पे एनिमल को, एक जानवर को खाने के लिए खाना मिलता है, फूड मिलता है, और जहाँ पे उसको रहने के लिए छत मिलती है, और जहाँ पे वो नेचुरली ग्रो करता है उसे हम हैबिटेट कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, एक केमल जो होता है, camel lives in a desert, यानी कि केमल जो है वो रेगिस्तानों में रहता है। रेगिस्तान जो है वो एक गर्म इलाका होता है, लेकिन केमल के पास ऐसे फीचर्स होते हैं जिनकी मदद से वो इन इस गर्मी में ज़िंदा रह पाता है। इसी तरीके से पोलर बियर जो है वो पोलर रीजन यानी कि बहुत ही ठंडे इलाकों में ज़िंदा रह पाता है, क्योंकि इसके पास वो फीचर्स होते हैं उस ठंड को बर्दाश्त करने के लिए। The process in which an animal or plant changes itself to suit its surroundings is called adaptation. अब ADAPTATION क्या होता है? ADAPTATION का मतलब होता है वो प्रोसेस जिसकी मदद से एक एनिमल अपने अंदर वो चेंजेस लाता है ताकि वो एक सराउंडिंग में सर्वाइव कर सके, यानी कि ज़िंदा रह सके। जैसा कि हमने अभी देखा था पीछे कि जो केमल होता है वो रेगिस्तान में रहता है, डेजर्ट में रहता है, जहाँ की बहुत ज़्यादा गर्मी होती है। लेकिन ये जो केमल है ये अपने अंदर ऐसी चेंजेस लाता है जिनकी मदद से वो इस तपती धूप में, तपते रेगिस्तानों में भी ज़िंदा रह पाता है। लेकिन ये जो चेंजेस होती है ये एक या दो दिनों में नहीं आती है, बल्कि इन चेंजेस को लाने में बहुत टाइम लगता है। Most of the animals adapt to their habitats, food habits और प्रोटेक्शन। अब ये जो एनिमल्स होते हैं ये ज़्यादातर अपने अंदर ये चेंज तीन चीज़ों के लिए लाते हैं। या तो ये अपने हैबिटेट यानी कि रहने की जगह जो होती है उनकी, उसकी वजह से अपने अंदर चेंज लाते हैं, या अपने फूड हैबिट्स यानी कि खाने के जो आदत होते हैं उस वजह से अपनी चेंज लाती है, या फिर प्रोटेक्शन यानी कि अपने बचाव के लिए अपने अंदर ये सारी चेंज लाती है, यानी कि खुद को अडेप्ट करते हैं। तो आज की वीडियो लेक्चर में जो हम एडेप्टेशंस देखने जा रहे हैं वो है अपने हैबिटेट के अकॉर्डिंग जो एनिमल्स ADAPTATION लाते हैं वो। उस बेसिस पे जो सबसे पहले एनिमल्स आते हैं they are called terrestrial animals और लैंड एनिमल्स। और स्टूडेंट्स आपको पता है टेरेस्ट्रियल एनिमल्स हम उनको कहते हैं जो ज़मीन पे रहते हैं। वो एनिमल्स जो ज़मीन पे रहेंगे उनको टेरेस्ट्रियल और लैंड एनिमल्स कहा जाएगा। For example dog, cat etcetera.
लेकिन ज़मीन पर रहने के लिए ये जो एनिमल्स है टेरेस्ट्रियल एनिमल्स, इनके अंदर कुछ डिफरेंट फीचर्स या डिस्टिंक्ट फीचर्स होते हैं जिनकी मदद से ये ज़मीन के ऊपर रह पाते हैं। फॉर एग्जांपल हम पोलर बियर अगर देखेंगे या यॉक देखेंगे तो ये ठंडे इलाकों में रहते हैं और ठंडे इलाकों में अपने आप को ये ठंड से कैसे बचाते हैं, इनकी बॉडी के ऊपर फर होता है जो कि इनको गर्म रखता है। और दूसरी चीज़ कि इनकी जो स्किन होती है, स्किन के नीचे एक फैट की लेयर होती है, यानी कि चर्बी की एक लेयर होती है जो इनको बहुत ही ज़्यादा ठंड से प्रोटेक्ट करती है। ऐसे ही माउंटेन गोट जो होते हैं, जो पहाड़ों पे रहते हैं गोट्स, वो कैसे इन पहाड़ों पे सर्वाइव कर पाते हैं, कैसे चल पाते हैं इन पहाड़ों के ऊपर, क्योंकि इनके पास स्मॉल होव्स यानी कि जो इनके पैर होते हैं उनमें होव्स होते हैं और उन्हीं होव्स की मदद से वो इन पहाड़ों के ऊपर चढ़ पाते हैं। केमल की अगर बात की जाए तो ये भी एक लैंड एनिमल है, लेकिन ये ज़मीन के उस हिस्से पर रहता है जिसे हम डेजर्ट कहते हैं। और हमें पता है डेजर्ट जो है वो बहुत ही ज़्यादा गर्म इलाका होता है और वहाँ पे बहुत कम प्लांट्स ग्रो करते हैं। तो इसके पास देखते हैं कि हम कि कौन से ऐसे फीचर्स होते हैं जिनकी वजह से केमल इस तपती धूप में सर्वाइव करता है खाने और पानी के बगैर। तो सबसे पहले अगर बात की जाए, केमल के पास हम्प होता है, यानी कि इसकी जो बैक होती है वो थोड़ी सी रेज्ड होती है जिसको हम हम्प कहते हैं। और केमल जो है इस हम्प में फैट स्टोर करके रखता है और जब इसको बहुत दिनों के लिए पानी या खाना नहीं मिल पाता है तो ये इसी फैट को, फैट का इस्तेमाल करता है। इसी फैट से इसको एनर्जी मिलती है इस डेजर्ट में ज़िंदा रहने के लिए। उसके बाद जो नेक्स्ट फीचर है वो है पैडेड फीट। पैडेड फीट जो है ये केमल इन पैडेड फीट की मदद से आसानी से रेत पर चल सकता है। यूजुअली अगर हम देखें, हम इंसान अगर रेत पे चलने की कोशिश करते हैं तो हम नहीं चल पाते हैं, लेकिन जो केमल है उसके पास पैडेड फीट होने की वजह से वो आसानी से इस सैंड पे, इस रेत पे चल सकता है। तो ये इसका दूसरा फीचर है। तीसरा फीचर है long eyelashes in camels protect them during sandstorm. Camels के पास बड़े बड़े आई लैशेज होते हैं जो केमल को बचाता है, यानी कि जो रेगिस्तानों में सैंड स्टॉर्म्स आते हैं, यानी कि रेत के तूफ़ान आते हैं, तो वो रेत के तूफ़ान की वजह से रेत आँखों में चली जाती है, लेकिन इन लंबे आई लैशेस की वजह से रेत जो है वो केमल की आँखों में नहीं जा पाता है और इस तरीके से ये जो लॉन्ग आई लैशेज है ये केमल की आँखों को प्रोटेक्ट कर पाते हैं। उसके बाद नेक्स्ट टाइप ऑफ एनिमल्स जो है वो है एक्वेटिक एनिमल्स। और एक्वेटिक एनिमल्स हमें पता है उन जानवरों को कहा जाता है जो पानी के अंदर रहते हैं। तो पानी के अंदर रहने के लिए भी कुछ फीचर्स होने चाहिए जिसकी वजह से जो जानवर है वो पानी के अंदर ज़िंदा रह पाए। तो सबसे पहले जो पानी के अंदर रहने वाले जानवर होते हैं, ज़्यादातर उनमें जो जानवर होते हैं उनके पास गिल्स होती है ताकि वो ब्रीथ कर सके। कुछ के पास तो लंग्स भी होती है जिनकी मदद से वो ब्रीथ कर पाते हैं पानी के अंदर। सेकंड फीचर है they have fins and tail for swimming in water, यानी कि पानी के अंदर तैरने के लिए जो एक्वेटिक एनिमल्स होते हैं उनके पास एक तो टेल होती है और फिन्स होते हैं ताकि वो आराम से पानी में स्विम कर सके, एक जगह से दूसरी जगह जा सके। कुछ एक्वेटिक एनिमल्स के पास वेब्ड फीट होते हैं जैसे कि डक है, और पैडल लाइक फ्लिपर्स जैसे कि टर्टल के पास होते हैं पैडल लाइक फ्लिपर्स, जिनकी मदद से वो आसानी से पानी के अंदर तैर पाते हैं। एक्वेटिक एनिमल्स में एग्जाम्पल हमें पता है फिश है, डक है, वेल है और टर्टल है। नेक्स्ट आते हैं एम्फीबियंस। एम्फीबियंस उन जानवरों को कहा जाता है जो ज़मीन के ऊपर भी रहते हैं और जो पानी के अंदर भी रहते हैं। तो ऐसे कौन से फीचर्स हैं जिनकी मदद से जानवर ज़मीन के ऊपर भी रह सकते हैं और पानी में भी रह सकते हैं? सबसे पहले आते हैं लिम्स। लिम्स हम कहते हैं आर्म्स और लेग्स को, लेकिन जो एम्फीबियंस होते हैं इनमें डेवलप्ड लिम्स होते हैं, जैसे कि हमने पीछे देखा टर्टल के पास फ्लिपर्स होते हैं तो उनके लिम्स हो गए, या फ्रॉग के पास जो होते हैं वो लंबी लंबी लेग्स होती है, लॉन्ग हिंड लिम्स होते हैं जिनकी मदद से वो ज़मीन पे जंप कर सकता है। इसी तरीके से जो एम्फीबियंस होते हैं इनके पास गिल्स होते हैं और लंग्स भी होते हैं। गिल्स जो होते हैं उनकी मदद से वो पानी के अंदर रेस्पिरेशन कर सकते हैं या सांस ले सकते हैं, और लंग्स की मदद से वो ज़मीन के ऊपर सांस ले सकते हैं। कुछ जानवरों के पास तो मॉइस्ट स्किन भी होती है, यानी कि गीली स्किन भी होती है, जिसकी मदद से वो पानी के अंदर ब्रीथ कर पाते हैं। एम्फीबियंस यूजुअली कोल्ड ब्लडेड होते हैं, यानी कि इनको बहुत सर्दी लगती है और ख़ुद को सर्दी से बचाने के लिए ये बहुत टाइम तक सोते हैं बिना खाए बिना पिए, जिसको हम हाइबरनेशन कहते हैं। उसके बाद आते हैं एरियल एनिमल्स। वो एनिमल्स जो उड़ पाते हैं और ज़्यादातर वक्त जो है वो हवा में बिताते हैं, उनको हम एरियल एनिमल्स कहते हैं।
एरियल एनिमल्स के पास भी डिस्टिंक्ट फीचर्स होते हैं जिनकी मदद से वो आसमान में उड़ पाते हैं। आसमान में वो कैसे उड़ पाते हैं? क्योंकि इनके पास विंग्स होती है, पर होते हैं और इनकी जो बोन्स होती है वो अंदर से खोखली होती है और खोखली बोन्स होने की वजह से इनका वज़न कम होता है और जब वज़न कम होगा तब ये आराम से आसमान में उड़ पाएंगे। They have boat shaped body which help them in flying. और इनकी जो बॉडी होती है वो बोट शेप्ड होती है, यानी कि आगे और पीछे से वो तंग होती है और बीच में ब्रॉड होती है, जिसकी मदद से वो आसानी से हवा में तैर पाते हैं। और ये ज़्यादातर अपना टाइम जो है ये उड़ने में गुजारते हैं, हवा में गुजारते हैं। क्यों? क्योंकि ये खाने की तलाश में होते हैं। लास्ट में आते हैं आर्बोरियल एनिमल्स। आर्बोरियल एनिमल्स उन जानवरों को कहा जाता है जो अपना ज़्यादातर वक्त पेड़ों पे गुजारते हैं, पेड़ों के ऊपर रहते हैं। तो ये जो आर्बोरियल एनिमल्स होते हैं इनके पास अलग-अलग किस्म के पंजे होते हैं जिनकी मदद से वो ट्रीज़ की ब्रांचेस को पकड़ पाते हैं। जैसे कि मंकीज़ होते हैं, उनके पास लंबी लंबी आर्म्स होती है और उनके पास लंबी टेल होती है जिनका इस्तेमाल करके वो पेड़ों पर चढ़ सकते हैं और एक शाख से दूसरी शाख पे जंप कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, ये था आज का हमारा वीडियो लेक्चर जिसमें हमने ADAPTATION देखी एनिमल्स में और हमने देखा कि किस तरीके से एनिमल्स जो है अपने हैबिटेट के अकॉर्डिंग अपने अंदर एडेप्टेशंस लाते हैं, जिनमें हमने एम्फीबियंस पढ़े, एक्वेटिक एनिमल्स पढ़े, आर्बोरियल एनिमल्स पढ़े, एरियल एनिमल्स पढ़े और टेरेस्ट्रियल एनिमल्स पढ़े। और मुझे उम्मीद है आपने इन कॉन्सेप्ट्स को अच्छे से अंडरस्टैंड किया होगा। आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, जिसमें हम और दो टाइप्स की ADAPTATION पढ़ेंगे, adaptation for protection and adaptation for food habitats. तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।